इस्राइल पर हमास के हमले के बाद से ये जंग ऐसे मोड पर पहुँच गई है जहाईस की जद बेग कई और देश भी जल रहे हैं इस्राइल हमेशा से ही जंग को जीत कर खत्म करने की बात करता रहा है लेकिन ये इतना भी आसान नहीं है क्योंकि जैसे जैसे जंग आगे बढ़ रही है इस्राइली बलो की चुनोतिया भी बढ़ रही है इस्राइली सेना को हमास के लड़ाकों के साथ साथ उसके प्रतिरोध गुटो का भी सामना करना पड़ रहा है जिससे उन्हें नुकसान काफी हुआ है इस जंग में यमन का हूती हमास के समर्थन में इसरायल और उसका समर्थन देने वाले देशों को टार्गेट पर लिए हुए है। मिसाइल और खातक ड्रोन से हमले कर रहा है। और इसी कड़ी में हुटी ने अपने दुश्मनों को चेताने के लिए मिशन के पहले अभियान के जहाज सो यूनियन का फुटेज जारी किया है। जिसमें साफ दिख रहा है कि जहाज पर हुटियों के भीषण हमले से वक्या से तबाह हो गया और लाल सागर में समा गया। इस खुखार वीडियो के जरीए हुटियों ने एक बात साफ कर दिया है कि वे किसी भी तरह से दुश्मन देश के जहाजों को नहीं बख्षेंगे। वहीं सो यूनियन के मालिक ग्रीक कमपनी डेल्टा टैंकर्स ने पुष्टी की कि घटना के बाद जहाज पह गया। और इसी कड़ी में यमनी शशस्त्र बलो ने एक बयान जारी किया जिसमें उन्होंने खुले आम अमेरिका और ब्रिटेन को धमकाया। बयान में कहा गया। हूतियों ने कहा है कि ऐसा तब तक जारी रहेगा जब तक गाजा में इसराइली बनों की खेरा बंदी नहीं रुख जाती। इसके साथ ही उन्होंने दूसरे देशों के जहाजों के लिए भी चेतावनी जारी की है। यमन की हूति फोर्स ने बताया कि वे लाल सागर, अदन की खाड़ी और हिंद महा सागर से गुजरने वाले सभी जहाजों को सलाह देते हैं। कि वे संदे के घेरे में आने से बशने के लिए डेटा में हेर फेर ना करें और अपनी पहचान को बिल्कुल ना चुपाएं। इसके साथ ही उन कमपनियों को धन्यवाद भी किया जो उनके नियमों का पालन कर रहे हैं। यमनी सशस्त्रबल उन कमपनियों को धन्यवाद देते हैं जिन्होंने प्रतिबंद के फैसले का पालन किया है और कबजे वाले फिलिस्तीन के बंदरगाहों पर जाने से परहेस किया है वे आश्वासन देते हैं कि ये जहाज यमनी सश्ष्ट्र बलो के परिचालन दाइरे में सुरक्षित रूप से गुजर सकते हैं बतादे कि यमनी बलो ने अपने देश के खिलाफ अमेरिका और बिटेन द्वारा किये गए, खातक हमलों के जवाब में अमेरीकी और बिटेश जहाजों के किलाफ कई ऑप्रेशन कीए हैं और इनके मालवाहर जहाजों पर भी शड़्व हमला भी किया है गाजा पर इसराइल के नरसंगार युद्ध की शुरुवात के बार्थ से यमनी बलो ने युद्ध प्रभावित गाजा वासियों के समर्थन में कई अभियान चलाए हैं जिनमें कबजे वाले फिलिस्तिनी शेत्रों में लक्षों पर हमले करने के अलावा कबजे वाले शेत्रों में बंदरगाहों की यूर से जाने वाले इसराइली जहाजों को भी निशाना बनाया गया है